मध्वापूर्थाना पुलिस ने मंगलवार की सुभा अस्थानी कनहिया बहर चोक के समीप रामजी साह के मकान से एक कप्रा वेवसाई का सब छत में फंदे से जूलता हुआ बरामत किया घटना की सुचना फैलते ही लोगों की भारी भीर घटना अस्थर पर जिट गई पुलिस ने मिर्तक कप्रा वेवसाई की पहचां सीता मधिस सहर निवासी भरत गुत्ता का 36 वर्षिये पुत्र विश्मु गुप्चा के रूपने की है मिर्तक रामजी सहर के मकान में दूसरी मंजिल पर किराये के घर में रहता था और मध्वापुर पेठिया गाची बजार इस्थित बैधनाफ मिस्र के मकान में कप्रे का दुकान चला रहा था मिर्तक के बरे भाई पवन गुत्ता ने पुलिस को परिवारी कलह से तंग आकर आत्मात्या करने की बात कही है मिर्तक को तीन वर्ष की एक पुत्री और देल वर्ष का एक लर्का है प्रत जनकारी के मुताविक मिर्टक करीब रात बाढ़े बजे पत्नी रुब्वी गुपता को फौन कर फांसी लगाने की बात बताया था जिसे पत्नी ने समझा की मजा कर रहा है प्रन्तु मंगलवार अहले सुब फौन की तो फौन बंद रहने पर आनन्द फानन ने सीता मधी से आई और घर के रोसंदान से देखा कि पती केवल कच्छा पहने हुए और छट से फंदे से लटका हुआ है इस बात की सुचना ततकाल पुलिस को दिया गया इधर मिर्तक के सुचनों के अनुवोध पर पुलिस ने सरपंच बलराम कुमार जा, कंग्रेस नेताली लंबर मिस्र, सिब कुमार साह एवं सुचनों की उपस्थिती में पंच नामा बना कर मिर्तक का सब उनके परियोनों को अंतिम जंसकार के लिए सौप दिया इधर घटना परमधापुर के वेवसाई और जन्परतुनीधों में गहरा दुख परकट किया है